बहर के पुर्व मुख्यमंत्री लालु परसाद यादो समेत अन्य महत्वकून राजनित्तियों और कई आईएस अधिकारियों से जुड़े चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले में अभियोजन के बाद अब आरूपियों को अपने बचाओं में गवाहों को उतारने का मौ से जुड़े आरसी 47 ए आउबलिक 96 मामले में बीते 16 जन्वरी को लालु परसाद के बयान के साथ नयाइक प्रक्रिया का स्टेप बदल गया है अदालत ने मुकदमे की सुनवाई की और सामना कर रहे सभी 110 आरूपियों को अपने बचाओं में गवाहा प्रस्टूद करने का समय दिया है जो आरोपी बचाओं के लिए अदालत में प्रस्पूत करना चाहते हैं वैसे आरोपी सुनवाई के अगली निर्धार तारिक 20 जनवरी को गवाहों की सुची अदालत को सौपेंगे मिली जानकारी के अनुसार लालो पृषाओं चारा गोटाले के अन्य चार मामलों की तरह इस मामले में भी अपने बचाओं में गवाहों को अदालत में प्रस्पूत कर सकते हैं ये बड़ा मामला सामने आया है इस वक्त और ये कयास लगाए जा रहे हैं कि ऐसा हो सकता है CBI ने 4 गोटाले के 5 मामलों में लालू पिसाद को आरोपी बनाया था 4 मामलों में फैसला आच चुका है लालू पिसाद 4 गोटाले के 4 मामलों में अपने बचाओं में गवाहों को अदालत में उतार चुके हैं चारा कांड संख्या R.C.B. से ओबलीक 96 में बयान दर्ज होने के बाद लालू ने अदालत को 74 गवाहों की सुची सौपी थी, हाला कि अदालत ने सिर्फ 17 गवाहों की इच्वासत प्रदान की थी. चारा कांड संख्या R.C. 64A.96 में अपने बचाओं में 80 गवाहों की सुची अदालत को सौपी थी, लालू प्रसादी आदम ने, हाला कि बचाओं में लालू और अन्ये के साथ तर्फ 22 गवाही दर्ज हुई थी, इसी तरह चारा कांड संख्या R.C.A. 96A.96 मामले में लालू न सत्रह गवाही की थी, कुल 23 गवाही दर्ज की गई थी, चारा कांड संख्या R.C. 38A.96 में लालू ने संभावता 16 गवाहों हुटा है बचाओं पक्ष दुवरा प्रस्तूत गवाही पूरी होने के बाद नयाइक प्रक्रिया का स्टेप बदल जाएगा, ऐसा कहा जा रहा है इसके बाद अब योजन की ओर से बहस प्रारम हो जाएगी अब योजन के बहस पूरी होने के बाद बचाओ पक्ष के अधिवक्ता बहस करेंगे दोनों पक्षों की बहस पूरी होने के बाद मामले में अदालत पैसले की तारिक में धारित कर सकेगी इस वक्त ये बड़ी खब नेक्स्ट नाइन न्यूज भोशपुरिया के सब्सक्राइब करी अलेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई